नमस्कार दोस्तों, सरकारी योजना में आपका स्वागत है। मोदी जी ने तीसरी बार प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठते ही राशन कार्ड को लेकर नया आदेश जारी किया है। राशन कार्ड में कुछ गलतियां हैं जिसको ठीक करना बहुत ही ज़रूरी है। क्या गलती है, कैसे होगा KYC, क्या होता है KYC, कौन-कौन करेगा KYC, कहाँ होगी KYC, क्या है ये गलती, आज की वीडियो में सब कुछ बताएंगे। अगर आपके घर में राशन कार्ड है और आप सरकार से राशन लेते हैं तो इस वीडियो को पूरा आखिर तक देख लें। चैनल पे नए हैं तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। मोदी सरकार ने आदेश जारी कर दिया है राशन कार्ड को लेके और आदेश में कहा गया है जो राशन कार्ड हैं और उन पे जितने भी यूनिट दर्ज हैं और वो सभी यूनिट वाले राशन लेते हैं तो उनका फिंगरप्रिंट होगा, मतलब अंगूठा लगेगा, अंगूठा लगेगा। देखिए बात पूरी बताऊंगा, समझ लीजिए पहले बात को। अगर आपका राशन कार्ड है, राशन कार्ड में चार लोगों का नाम है या पांच लोगों का नाम है या दो का नाम है या दस का नाम है, जिसमें कुछ ऐसे नाम होंगे जो एक दो साल का बच्चा का भी नाम होगा या बच्ची का नाम होगा, उसका आधार कार्ड तो लगा है लेकिन पाँच साल से नीचे के बच्चों का आधार कार्ड तो बन जाता है लेकिन फिंगरप्रिंट नहीं लगता है, फिंगर नहीं लगता है, उसका अंगूठा नहीं लगता है आधार कार्ड बनते समय। तो ऐसे बच्चों का भी क्या KYC होगा राशन कार्ड पे, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो पहले बात वो समझिए, अगर आपके घर में आठ लोग हैं, आठ यूनिट राशन कार्ड पे लिखे हुए हैं, आठ लोगों का नाम लिखा हुआ है जिसमें दो बच्चे हैं और बाकी छः लोग अठारह साल या बारह साल से आगे के हैं, ज़्यादा के हैं, उन सभी का अंगूठा लगेगा। अंगूठा लगेगा आपके राशन कार्ड जहां से आप राशन लेते हैं, कोटेदार की दुकान है, उस कोटेदार की दुकान के पास आपको जाना है, दुकानदार के पास जाना है, कोटेदार के पास जाना है और कहना है भैया हमारा KYC कर दो। KYC करने के लिए कोटेदार आपका आपसे आपका राशन कार्ड का नंबर मांगेगा, जो कि आपके पास पहले से ही मौजूद होगा कि जब राशन कार्ड है, वो नंबर लेके जाना है, राशन कार्ड पूरा ले जाएं और जितने लोगों के नाम राशन कार्ड पे हैं उन सभी के आधार कार्ड लेके जाएं, चाहे ओरिजिनल ले जाएं या फोटोकॉपी ले जाएं, और सबका अंगूठा लगेगा, सबका अंगूठा लगेगा, वही KYC है। अगर आपके घर में कोई परदेश में है तो उसको बुलाना पड़ेगा भैया, परदेश वाले का भी अंगूठा लगेगा। अगर आपने मान लिया आठ लोग हैं या छः लोग हैं, छः हैं और चार का अंगूठा लगवा दिया, दो का नहीं लगा तो दो का यूनिट कट जाएगा, यूनिट कट जाएगा, फिर उनको राशन गल्ला चा धान चावल जो भी मिलता है, गेहूं वगैरह, वो कुछ भी नहीं मिलेगा। जिनका चार का अंगूठा लगेगा चार को मिलेगा, दो का लगेगा दो को मिलेगा। अच्छा, सरकार ने ये आदेश इसलिए जारी किया है क्योंकि हमारे इंडिया के लोग बहुत अच्छे नहीं हैं, गलत भी है। बेटी की शादी हो गई और राशन कार्ड पे बेटी का नाम दर्ज है, फिर भी उसका राशन ले रहे हैं, ऐसी गलती करते हैं। अगर कोई घर में ख़त्म हो गया है, एक्सपायर हो गया है, मृत्यु हो गई है, राशन कार्ड पे नाम दर्ज है, उसका भी राशन ले रहे हैं। तो सरकार ने इन्हीं सभी इन्हीं गलतियों को सुधारने के लिए राशन फालतू खर्चा ना हो, फालतू लोगों पे ना जाए, इसको देखते हुए ये आदेश जारी किया है। अगर आपकी बेटी की शादी हो गई है, वो अपनी ससुराल में है तो उसका अंगूठा नहीं लगेगा, उसका अंगूठा लगेगा नहीं, उसका यूनिट कटेगा। यूनिट कटने के बाद वो अपनी ससुराल में जाके राशन कार्ड अपना नया बनवाएगी। तो भैया जिन जिन लोगों का अगर राशन कार्ड पे नाम है तो आज ही KYC update करा लें। KYC के लिए आपको अपने कोटेदार के पास जाना है और जितने नाम दर्ज हैं उन सभी का अंगूठा लगेगा, बच्चों को छोड़कर, क्योंकि बच्चों का आधार कार्ड बनते समय अंगूठा ही नहीं लगा था, तो बच्चे छोड़ दिए जाएंगे जो कि पाँच साल से कम के हैं। पाँच साल से ऊपर वाले का सभी का अंगूठा लगना ही लगना है। और जिन लोगों ने अंगूठा नहीं लगाया तो उनका राशन कार्ड भी ए, मतलब कैंसिल हो जाएगा और यूनिट भी कैंसिल हो जाएगा और गल्ला भी नहीं मिलेगा। धान जो मतलब चावल वगैरह है, मुझे फ़िलहाल ज़्यादा जानकारी नहीं है कि क्या-क्या मिलता है, क्योंकि मैं जो है कोटेदार के यहाँ कभी जाता नहीं हूँ, लेकिन जो मैंने आपको जानकारी दी है ये बिल्कुल सही है कि ऐसा ऐसा होगा। जो चावल, बाजरा, आटा, दाल वगैरह जो मिलती है, अगर आपने ये काम नहीं किया तो नहीं मिलेगा। इसलिए और इसकी आखिरी तारीख जो है तीस जून 2024 है, तीस जून 2024। तो आज ही ये काम कर लें, सभी लोग अंगूठा लगवाएं। धन्यवाद।